आपका नेक्स्ट चैप्टर, इसका नाम है चैम्पियन। चूँकि हम लोग ज़रा आपकी फर्स्ट क्लास से लेकर अब तक रिवाइज़ कर रहे हैं, तो इसलिए आपका जो नेक्स्ट चैप्टर है वो मैं आपको नेक्स्ट क्लास में ही करवा पाऊँगी। हम लोग आज फर्स्ट चैप्टर से स्टार्ट कर रहे हैं। फर्स्ट चैप्टर जिसका नाम है चैम्पियन। सो चैम्पियन जो है ये एक पोयम है, ये एक कंपैरिजन है एक एवरेज जो रनर होता है, यानी कि जो इंसान लाइफ में एवरेज वर्क करता है वर्सेस एक चैम्पियन, यानी कि जो अपनी लाइफ में हर चीज़ को जीतता चला जाता है। तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस, यानी कि इन दोनों के बीच का अंतर समझाने के लिए एक पोएम बनाई गई है जिसका नाम है the champion या चैम्पियन। इसमें आपकी बुक में जो है इस पोएट का जो नाम है ये नहीं दिया हुआ है, लेकिन जो चैम्पियन पोएम है वो एक्चुअली लिखी गई है वोंग जे फीदरस्टोन द्वारा, यानी कि इस पोएम के पोएट का नाम है Wong J Featherstone. So we are starting our poem that is Champion. The average runner runs until the breath in him is gone. Breath यानी कि सांस, एवरेज यानी कि औसत, सामान्य। तो एवरेज रनर यानी कि जो औसत दौड़ने वाला होता है, धावक होता है, वो सिर्फ तब तक दौड़ता है जब तक उसकी जो आखिरी सांस है वो चली नहीं जाती। But the champion has the iron will that makes him carry on. लेकिन जो चैम्पियन होता है, यानी कि जिसको हर चीज़ को जीतने की एक लालसा होती है, यानी कि उसके अंदर एक ईगरनेस होती है कि नहीं मुझे अगर बनना है तो बेस्ट बनना है, तो वो चैम्पियन जो होता है उसके अंदर एक आयरन पावर होती है, यानी कि एक लौह शक्ति होती है जो उसे इस रेस को उस लास्ट ब्रेथ के आगे, यानी कि उस आखिरी सांस के आगे भी उस रेस को चलाने में उसकी मदद करती है। For the rest the average runner begs when limbs his muscles grow. Muscle यानी कि मांसपेशी और लिम्प यानी कि जब मांसपेशी जो होती है वो फूल जाना, यानी कि जब वो मांसपेशी जो होती है वो फूल जाती है, that is called a lump और अ लिम्प, ठीक है। तो जो एवरेज रनर होता है, यानी कि जो सामान्य दौड़ने वाला होता है, जो नॉर्मली दौड़ता है, वो जब उसकी मांसपेशियां फूल जाती हैं तब वो क्या करता है, तब वो अपनी आराम के लिए इच्छा करता है और आराम मांगता है उस समय पर जब उसकी मांसपेशियां फूल जाती हैं।
But the champion runs on leaden legs his courage makes him go. लेकिन जो चैंपियन होता है, जिसको जीतने की लालसा होती है, जिसको जीतने की इच्छा होती है, वो अपने पैरों के अंतिम पाए तक, यानी कि अपनी पैरों की आखिरी हिम्मत तक दौड़ता रहता है, क्योंकि उसके अंदर के जो करेज है, यानी कि उसके अंदर की जो निडरता है, वो उसको हिम्मत देती है और उसको आखिरी लक्ष्य तक, आखिरी टारगेट तक जो है वो जाने देती है। The average man's complacent when he is done his best to score. जब औसत आदमी जो है वो दौड़ता है, यानी कि चाहे वो जीवन की रेस हो या फिर कोई नॉर्मल रेस हो, उसमें जब औसत आदमी जब दौड़ता है तब वो अपनी शालीनता का परिचय देता है, अपनी शिकायतों का परिचय देता है, यानी कि शिकायतें करना, करने लगता है और सभी को ये समझाने लगता है कि उसने अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन प्रदर्शन जो है वो दे दिया है, यानी कि अपनी जो बेस्ट परफॉर्मेंस है वो देने के बाद वो सबको बताता है, सबको मतलब एक्सप्लेन करता है। कंप्लेसेंट का मतलब होता है एक्सप्लेन करना या फिर लोगों को समझाना। तो वो जो है उस टाइम पे इस बात की शिकायत करता है या इस बात को सभी लोगों को समझाता है कि उसने अपना जो बेस्ट है वो दे दिया, यानी कि उसने अपना बेस्ट परफॉर्मेंस कर दिया। But the champion does his best and then he does a little more. लेकिन जो इंसान चैम्पियन होता है, यानी कि जो सबसे ज़्यादा बेस्ट बनना चाहता है, तो वो क्या करता है, वो अपना बेस्ट परफॉर्मेंस तो देता ही है, यानी कि अपना जो सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है वो उसको देता है, लेकिन उसके बाद भी उसके मन में ये इच्छा होती है कि वो थोड़ा सा और करे, तो वो अपनी मन की इच्छा को रखते हुए थोड़ा सा और एफर्ट लगाता है, यानी कि थोड़ा सा और प्रयास करता है, ताकि जो उसका परफॉर्मेंस है, यानी कि जो वो अपनी लाइफ में करना चाहता है, वो बेस्ट से थोड़ा और बेटर हो, यानी कि सबसे अच्छा हो। तो ये होता है डिफरेंस एक एवरेज रनर यानी कि एक नॉर्मल लाइफ जीने वाले इंसान में और एक चैंपियन यानी कि हर चीज़ को जीतने वाले इंसान के बीच में। तो यही आपके चैप्टर में आपको एक्सप्लेन किया गया है।